हेलो एब्रीवन कैचो सब लोग उमीद है कि सब बहुत अच्छ से होंगे इस वीडियो में हम डिस्क्रिप्शन करने वाले हैं कोस्ट नमबर फोर के फॉस्ट पार्ट के सॉलीशन के बारे में अगर आपने इसे प्रिवेस वीडियो अभी तक नहीं देखा साथी साथ आने व रहा है यहां पर फिस जो है वो ट्रावल कर रहा है और उसका इमेज जो है वो सरफेस आफ वाटर पर हमें देखने को मिल रहा है ओ कौनसा eff Ist e buhे कौन salarco, सर वे ये तु समझान है झारब कहरता है। यह जैसा हमें लग रहा है उसके हशाब से मैं आपको बता रहा हूं कि उमीद है कि यह हमारा Fris और यह हमारा सका क्या है इमेज है यह क्या हो गया? इमेज हो गया हो सकता है बोजुट भी हो बट देखने से अच्छा ही लग रहा है और यह हमारा क्या है फिस है ठीक है नीचे सर्फेस पे वह सिंपल फॉर्म में ट्रावल कर रहा है अलाकि सर्फेस नीचे होना चाहिए पर ठीक है चलो नेम दा फेनामिन और रसपॉर्मेस आफ ओफ хороший लग है यानी कि कौन सा फेनामिन है जिसलिए goinogen होता है ये फेनामिन होता है उर इस और ह होता है क्योंकि रिफ्लेक्स के बने क्योंकि वहां पर हमें reflection ही देखने को मिलेगा और reflection के case में image नीचे ना बन कर क्या बनता है कि हमें क्या मिलता है कि ray of light जो है अंदर ना तो bent करता है नहीं उसके basis पे हमें out of the normal देखने को मिलता है जबकि वो क्या होता है bounce back हो जाता है बट यहां तो कुछ bounce back जैसा देखने को मि reflection कौन सा होगा that is a reflection यह reflection के कारण ऐसा हमें देखने को मिलेगा ठीक है अगर आप actual में देखो ना तो actual में हुआ क्या है ऐसा समझ सकते हो कि लटे सब्स यह हम लोग ऐसा tank समझ ले इसमें हमारा क्या है कि water भरा पड़ा है ठीक है water भरा पड़ा है यह tank ना लेकर tank में लेंगे दो size दिखाई दे ना दे छुड़ दो tank अभी हटा देते है ठीक है बड़ा सा ऐसा ही हमें क्या है एक surface ले लेते हैं जिसके नीचे में पानी है उपर में air है ठीक है चलो आज़ो surface ले ले लेते हैं यह surface हो गया नीचे में क्या है पानी भरा पड़ा है नीचे में पानी भरा पड़ा है और उपर में simple form में हमारे पास क्या है that is air हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पर कोई मचली है कथरनाग मचली है ठीक है यह मचली आई ठीक है यहाँ से एक ray of light निकला यहाँ पर जो normal यहाँ पर होगा और क्योंकि यह dancer से rarer जा रहा है तो यह क्या चला जाएगा away from the normal चला जाएगा same case में अगर आप देखो तो एक ray यहाँ से जाएगी ठीक है एक ray और आपका यहाँ से निकलेगा जो की कहाँ चला जाएगा let us suppose यहाँ से निकला यहाँ से निकला और यह केदर चला गया that is away from the normal चला गया तो actual में कहाँ से गया यह ऐसा लगेगा कि जो ray of light आ रहा है वो actual में यहाँ से आ रहा है इसलिए fist जो है आपको थोड़ा सा slightly क्या दिखाई देगा उपर में दिखाई देगा आप बहुत खतरनाक फिस बना रहा हुए और माई अना supposed कर लोगे कि यह हमारा फिस है ठीक है तो यह slightly थोड़ा सा आपको कहाँ दिखाई देगा उपर में कि उपर में actual में फिस आपको है और वही चीज आपको यहाँ पर दिखाई देने को मिल रहा है ठीक है उमीद है कि यह पाड़ भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा हालक इतना खतरनाक फिकर बनाया है कि इसको मिटाना तो बनता है नहीं तो हो सकता है कि किसी का उल्टी-उल्टी हो जाए अपना कोई ऐसे कैसे बीजटी कर सकता है अब यहां से जाने के बाद अगर हम लोग इसका नॉर्मल कुछ इस टाइप का हमें देखने को मिलेगा अब आपको दिख रहा है यहां पर एंगल कितना बना रहा है यहां पर एंगल बनाएगा आपका 90 तो यह 45 हुआ तो यह भी 45 हो जाएगा उस बेसिस पर यह एंगल भी कितना होगा 45 होगा कितना होगा 45 हमें देखने को मिलेगा अब यहाँ पर जैसे ही आपने देखा कि जो critical angle है वो कितना है 42 degree है जबकि incident कितना पर कर रहा है 45 degree पर तो हमें TIR देखने को मिलेगा TIR मतलब total internal reflection हमें देखने को मिलेगा total internal reflection का case क्या ही होता था तो total internal reflection का case होता था कि जब भी कोई ray of light जो है critical angle से जब भी कोई ray of light जो है incident करता है और वो refract जो है critical angle से ज़्यादा पर करता है तो उसको हम लोग TIR बोलते हैं यानि कि उस case में उसका reflection देखने को मिलता है यहां पर यह हमारा simple form में क्या करेगा जाएगा जो कि यहां पर एक second यार क्या हो गया यह हमारे साथ अच्छा यह page खुल गया एक second रुख जाओ ठीक है यह यहां पर चला जाएगा और angle कितना बनाएगा अगेन यह बनाएगा आपका 90 degree एक second रहा angle कितना बनाएगा और यह simple form में straight line में यह निकल जाएगा तो यहां का angle कितना हो गया 45 डिगरी इधर भी angle कितना बनाएगा तो आप बोल सकते हो कि इधर का भी angle 45 डिगरी आपको देखने को मिले तियार के case में जितना incident होता है उतना ही हमें reflection का भी angle देखने को मिलत है ठीक है तो इस type से simple form में इसका जो है आप बना सकते हो हमें complete करना था path को हमने complete कर दिया क्रिटिकल एंगल 42 डिगरी था और यहां पर जो reflection था वो 42 डिगरी से जादा हो रहा था इसलिए इसने क्या किया total internal reflection को क्या किया follow किया ठीक है I hope कि यह पार भी आपको बहुत अच्छे से बढ़ाई करते रहिए all the very best for your upcoming examination